आज मैं लेकर के आई हूँ आप सबके लिए बहुत ही टेस्टी नाश्ते की रेसिपी और ये मैं सोयाबीन से बना करके तैयार करूँगी। बहुत ही हेल्दी और टेस्टी नाश्ता है, साथ में बनाना बहुत आसान है, झटपट से बन जाता है। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। उससे पहले welcome to amazing kitchen recipes. अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर लें। तो सोयाबीन का नाश्ता बनाने के लिए सबसे पहले तो मैंने फ्लेम ऑन करके पानी उबलने के लिए रख दिया था। यहाँ पे मैंने डेढ़ कप soya chunks लिए हैं, इन्हें मैंने पानी में डाल दिया है उबलने के लिए। एक से दो मिनट तक इन्हें हाई फ्लेम में बॉयल कर लेंगे या जब तक बॉयल करेंगे जब तक ये जो soya chunks है ना ये अच्छे से सॉफ्ट ना हो जाएँ। और इन्हें उबलने में, सॉफ्ट होने में एक से दो मिनट ही लगते हैं। हाई फ्लेम में इन्हें इस तरीके से उबाल लीजिए और ये देखिए साइज़ बिल्कुल डबल हो गया है, ये सॉफ्ट हो गए हैं। फ्लेम मैंने ऑफ कर दी और मैंने गर्म पानी से निकाल के इन्हें ठंडे पानी में रख लिया है और इस तरीके से हाथों से प्रेस करते हुए मैं इनका सारा पानी निचोड़ रही हूँ। तो सारे जो soya chunks हैं उनका पानी अच्छे से आपको इसी तरीके से निकाल देना है और एक बोल में रख लेना है। तो बस यहाँ पे ये जो soya chunks है ना, इनका सारा पानी मैंने निकाल दिया है निचोड़ करके और अब इन्हें दो भागों में मैं कट कर लूँगी। आप चाहें तो बिल्कुल इसी तरीके से बना सकते हैं, बट मुझे थोड़े छोटे पीस पसंद है इसलिए मैं इस तरीके से इन्हें कट कर रही हूँ। तो बस यहाँ पे सारे soya chunks जो हैं उन्हें मैंने कट कर लिया है। तो चलिए अब पैन में डालते हैं दो से तीन बड़े चम्मच तेल के। तो फ्लेम मैंने ऑन कर ली है और दो से तीन बड़े चम्मच मैं तेल डाल रही हूँ, वेजिटेबल ऑयल डाल रही हूँ और तेल को गर्म होने देंगे। जब तेल गर्म हो जाए ना तो इसमें जो soya chunks कट करके रखे थे ना, इन्हें फ्राई कर लेना है। अच्छे से आपको फ्राई करना है, एक हल्का सा क्रंच आने तक फ्राई करिएगा और इनका कलर हल्का सा चेंज हो जाएगा जब आप इन्हें फ्राई करेंगे। तो बस लगातार स्टर करते हुए आपको इन्हें फ्राई कर लेना है। फ्लेम मैंने मीडियम हाई रखी हुई है। मीडियम हाई फ्लेम में जल्दी से फ्राई हो जाते हैं। तो ये देखिए कलर भी चेंज हो गया है और ये अच्छे से फ्राई हो गए हैं। तो बस इन्हें साइड में रखते हैं और पैन में फिर से डाल रही हूँ कम से कम तीन से चार बड़े चम्मच तेल का। फ्लेम मैंने ऑन कर ली है और जब तेल गर्म हो जाए ना तो इसमें डालेंगे आधा छोटी चम्मच जीरा। जीरा को थोड़ा सा सौते करेंगे और अब इसमें मैं ऐड कर रही हूँ दो बड़े चम्मच अदरक, लहसुन और हरी मिर्च। बिल्कुल फाइनली चॉप्ड करके मैंने लिया है तीनों चीज़ों को एक साथ। तो बस इन्हें भी सौते कर लेंगे। फ्लेम अभी मैंने थोड़ा सा मीडियम कर ली है ताकि ये जले ना। तो बस हल्का सा कलर चेंज होने तक मैंने भूना और इसमें अब मैं डाल रही हूँ दो प्याज। प्याज को मैंने इस तरीके से स्लाइस में कट किया है और अब मैं फ्लेम को कर लूँगी मीडियम हाई में और मीडियम हाई फ्लेम में प्याज को अब एक से दो मिनट तक सौते करेंगे। प्याज का कलर नहीं चेंज करना है, एक से दो मिनट तक बस प्याज को सौते कर लेंगे। और जब प्याज थोड़ा सा सौते हो जाए ना तो इसमें अब मैं डाल रही हूँ आधा कप जितनी फ्रेश मटर। आप फ्रोज़न भी डाल सकते हैं। तो यहाँ पे मेरे पास फ्रेश मटर रखी थी, बहुत ही सॉफ्ट है, तो उसे भी डाल के एक से दो मिनट तक भून लेंगे। फ्लेम मैंने मीडियम हाई ही रखी है।
तो यहाँ पे मटर भी भुन गई है, हल्की सी और सॉफ्ट हो गई है। तो इसमें अब डालेंगे दो टमाटर कद्दूकस करके। आप यहाँ पे टमाटर की प्यूरी भी डाल सकते हैं, लेकिन मैंने कद्दूकस करके डाला है। टमाटर को अच्छे से भूनेंगे, साथ में डाल देंगे आधा छोटी चम्मच जितना नमक। नमक डालने से टमाटर बहुत ही जल्दी से भुन जाएँगे और सॉफ्ट हो जाएँगे। तो अच्छे से मिक्स करेंगे नमक डालने के बाद और ढक्कन ढक के दो मिनट तक मीडियम हाई फ्लेम में ही टमाटर को पका लेंगे। इससे टमाटर बहुत जल्दी से पक जाएँगे। तो ये देखिए टमाटर पक गए हैं। मीडियम हाई फ्लेम में मैंने पकाया केवल दो मिनट के लिए और ऑयल भी सेपरेट दिख रहा है। इसका मतलब टमाटर अच्छे से भुन गए हैं, पक गए हैं। इसमें अब ऐड कर देंगे स्लाइस की हुई एक बिग साइज़ की शिमला मिर्च यानी कैप्सिकम और साथ में एक कैरेट यानी एक गाजर भी ऐड कर रही हूँ। गाजर को भी इस तरीके से लंबे लंबे पीस में मैंने कट किया है और थोड़ा पतला पतला काटिएगा सब्जियों को। और बस फ्लेम बिल्कुल मीडियम हाई करेंगे और मीडियम हाई फ्लेम में सब्जियों को सौते करना है आपको। सब्जियों का क्रंच भी बना रहना चाहिए और वो हल्की सी पक भी जानी चाहिए। अब इसमें ऐड करेंगे आधा छोटी चम्मच जितना काली मिर्च का पाउडर। इसी के साथ में आधा छोटी चम्मच ही ऐड कर रही हूँ कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। मीडियम हाई फ्लेम में ही इन्हें लगभग दो मिनट तक सौते कर लेंगे इस तरीके से। इससे क्या होगा, सब्ज़ियाँ भी थोड़ी सी पक जाएँगी और सब्जियों का जो क्रंच है ना वो भी बना रहेगा। तो फ्लेम मैंने मीडियम हाई रखी है और जब सब्ज़ियाँ थोड़ा सा पक जाए ना तो बस इसमें अब ऐड करेंगे एक छोटी चम्मच जितना किचन किंग मसाला। साथ में मैं ऐड कर रही हूँ आधा छोटी चम्मच गरम मसाला। अच्छे से मिक्स करेंगे, एक मिनट तक और भूनेंगे। बहुत ज़्यादा इसमें मसाले ऐड नहीं होते हैं। अगर आप चाहें तो किचन किंग मसाले की जगह मैगी मसाला भी ऐड कर सकते हैं। और बहुत अच्छे से एक मिनट तक भूना मैंने और इसमें अब मैं ऐड कर रही हूँ फ्राई किए हुए soya chunks. तो इस तरीके से जब फ्राई करके soya chunks ऐड करते हैं ना तो बहुत ही अच्छा उनका टेस्ट लगता है। और बस अच्छे से मिक्स करना है। फ्लेम मैंने अभी भी मीडियम हाई ही रखी है। तो बस अच्छे से मिक्स करेंगे और अब इसमें ऐड कर देंगे स्वाद अनुसार नमक। नमक डाल के अभी अच्छे से मिक्स करेंगे और मीडियम हाई फ्लेम में आप इसे अच्छे से एक से दो मिनट तक इसी तरीके से स्टर करते हुए पकाएँ। वीडियो को बिल्कुल स्किप करके ना देखें, लास्ट तक देखें, क्योंकि ये जो वीडियो है ना ब्रेकफास्ट रेसिपी का, इसमें लास्ट तक मसाले ऐड होते हैं जब तक ये अच्छे से बन ना जाए। तो इसमें अब मैं ऐड कर रही हूँ दो छोटे चम्मच जितना चिली सॉस। ये आपके ऊपर है, आप चाहें तो कम भी ऐड कर सकते हैं।
इसी के साथ में मैं दो छोटे चम्मच ही इसमें ऐड कर रही हूँ टमाटो केचप। इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा, बच्चों को भी ये बहुत पसंद आता है। तो बच्चों के हिसाब से आप मिर्च को कम कर सकते हैं। अच्छे से मिक्स करेंगे और लगभग आधे मिनट तक इसे स्टर फ्राई करेंगे। इसी तरीके से साथ में डाल देंगे थोड़ा सा हरा प्याज, अच्छे से मिक्स करेंगे और बस अब लास्ट में इसमें ऐड करेंगे इसको और चटपटा स्वाद देने के लिए एक छोटा चम्मच जितना चाट मसाला पाउडर। तो ये लास्ट में ऐड करें और बस आधे मिनट तक इसे हाई फ्लेम में स्टर करें और बस यहाँ पे ये soyabean का नाश्ता बनकर के बिल्कुल तैयार हो गया है। इसे इसी तरीके से गर्मा गर्म ब्रेड के साथ में या पराठों के साथ में आप सर्व करिए। बच्चे तो इसे ऐसे ही खा जाते हैं। तो बस अब इसे मैं गर्मा गर्म सर्व करने वाली हूँ। थोड़ा सा हरा प्याज मैंने और गार्निशिंग कर दिया है इसमें। तो बहुत ही टेस्टी चटपटा सा गर्मा गर्म ये soya chunks का नाश्ता बनकर के तैयार है। बहुत ही हेल्दी और टेस्टी ये रेसिपी है, इंस्टेंट बनकर के तैयार हो जाती है। और आप इसे गर्मा गर्म ब्रेड को बटर में टोस्ट करके सर्व कर सकते हैं या फिर आप इसे पराठों के साथ में सर्व करिए, ये बहुत ही टेस्टी लगता है। आप ट्राई करके देखिएगा एक बार। तो यहाँ पे इसे देखिए, मेरे मुंह में तो पानी आ रहा है तो मैं इसे खाने जा रही हूँ। और आप भी इसे अपने घर में ज़रूर ट्राई करिएगा, आपको बहुत पसंद आने वाला है। और अगर आपको हमारी रेसिपीज़ अच्छी लगती हैं और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लें। और अगर वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। साथ में कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको हमारी रेसिपीज़ कैसी लगती हैं। Thank you for watching video.